हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learning with Gautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं क्लास 12th political science के यानी कि राजनीतिक विज्ञान के top 50 most important objective question को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसी से कई सारे क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन क्या हमारा, तो पहला क्वेश्चन है कि प्राचीन युग में राज्य का क्या रूप था। प्राचीन युग यानी कि पुराने समय में राज्य का रूप क्या था, तो प्राचीन समय में राज्य का जो रूप था वो साम्राज्य था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। प्राचीन युग में राज्य का रूप साम्राज्य था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा था, ये जो लाइन है आगे दिया हुआ ये किसने कहा था कि मनुष्य जन्म से स्वतंत्र है किंतु हर जगह बेड़ियों से जकड़ा हुआ है, ऐसा किसने कहा था? तो ऐसा रूसो ने कहा था। रूसो ने कहा था कि मनुष्य जो है ये जन्म से तो स्वतंत्र है किंतु हर जगह ये बेड़ियों से जकड़ा हुआ है, ऐसा रूसो ने कहा था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि अधिकारों की सामाजिक उपयोगिता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो ये प्रतिपादित किया था जेरेमी बेंथम ने। ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, ऐसे ही आप लोग याद रखिएगा कि जेरेमी बेंथम ने अधिकारों की सामाजिक उपयोगिता का सिद्धांत को प्रतिपादित किया था, ठीक है, इसको याद रखिएगा किसने किया था, तो जेरेमी बेंथम ने, ठीक है, लिखती है आप लोग, ऐसे ही याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन क्या है हमारा कि किसने कहा कि धर्म लोगों के लिए एक अफीम है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन कि किसने कहा था कि धर्म जो है ये लोगों के लिए अफीम है, तो ऐसा कहा था कार्ल मार्क्स ने। कार्ल मार्क्स ने कहा था कि धर्म जो है ये लोगों के लिए अफीम है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कार्ल मार्क्स ने कहा था। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सोवियत संघ के विखंडन का परिमाण नहीं है? कौन नहीं है? तो मध्य पूर्व में संकट, ये जो है ये सोवियत संघ के विखंडन का परिमाण नहीं है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और ये तीनों जो है ये सोवियत संघ के विखंडन का परिमाण है, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन क्या हमारा कि परमाणु अपसार संधि पर किस राज्य ने हस्ताक्षर नहीं किए थे? तो भारत ने परमाणु अपसार संधि पर हस्ताक्षर नहीं किए थे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है कि यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना कब हुई थी? यूरोपीय आर्थिक समुदाय की जो स्थापना है ये हुई थी वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है एमनेस्टी इंटरनेशनल किससे संबंधित है? तो मानव अधिकार से संबंधित है एमनेस्टी इंटरनेशनल, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका। एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है ये मानव अधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किस देश के प्रभुत्व से एक ध्रुवीयता कायम हुई थी? किस देश के प्रभुत्व से ना एक ध्रुवीयता जो थी ये कायम हुई थी, तो अमेरिका के प्रभुत्व से, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा कि स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल की स्थापना किसने की थी? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए कि स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल की स्थापना किसने की थी? तो एल्टसिन ने की थी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एल्टसिन ने स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल की स्थापना की थी। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे? तो सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचोव थे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। सोवियत संघ के जो अंतिम राष्ट्रपति थे वो मिखाइल गोर्बाचोव थे।
अब अगला क्वेश्चन क्या हमारा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए, इसको भी अच्छे से याद ही रखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति जो थे वो जॉर्ज वाशिंगटन थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जॉर्ज वाशिंगटन संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि उन्नीस सौ छियानवे में तालिबान ने किस राज्य पर अपना शासन स्थापित किया जिसे कि दो हज़ार एक ईस्वी में अमेरिका ने उस शासन को मिटा दिया था। तो उन्नीस सौ छियानवे में तालिबान सरकार ने अफगानिस्तान पर अपना शासन स्थापित कर लिया था जिसे कि दो हज़ार एक में अमेरिका ने मिटा दिया था। ठीक है, यानी ऑप्शन में इसका डी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका ने जापान के किस शहर पर परमाणु बम गिराया था? किस शहर पर? तो हिरोशिमा शहर पर, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ इतोशिमा, लेकिन यहाँ पर इतो नहीं, हिरोशिमा होगा, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग कि हिरोशिमा शहर पर द्वितीय विश्व युद्ध जो हो गया था, दूसरा विश्व युद्ध जो कि उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था, उसके बाद अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा शहर पर परमाणु बम गिराया था। एक और क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे तरीके से याद ही रखना है जो कि हर साल पूछा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि पहला विश्व युद्ध कब हुआ था या कब से कब तक हुआ था, तो उन्नीस सौ चौदह में पहला विश्व युद्ध हुआ था और ये चला था उन्नीस सौ अठारह तक। और दूसरा विश्व युद्ध जो था ये उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था और उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था। इस दोनों का आप लोग अच्छे से याद ही रखिएगा, इससे हर एक साल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं, समझ गए नहीं, तो उसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि प्रत्यक्ष प्रजातंत्र किस देश में है? तो किस देश में है प्रत्यक्ष प्रजातंत्र? तो स्विट्जरलैंड देश में प्रत्यक्ष प्रजातंत्र है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? तो एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को यूरोपीय संघ की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ तिरानवे ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, अगर आप लोग के ऑप्शन में कहीं कहीं पर उन्नीस सौ तिरानवे जैसे इसमें इसका आंसर होगा, लेकिन दिया तो नहीं है, तो हम इसका बिरानवे भी लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप एग्जाम में रहे कि इनमें से कोई नहीं तो इनमें से कोई नहीं लगाएगा, लेकिन ऑप्शन में अगर कुछ रहे नहीं, उन्नीस सौ तिरानवे इसका आंसर है लेकिन इसमें तो है ही नहीं, तो हम बिरानवे लगा सकते हैं। क्यों लगा सकते हैं? क्योंकि उसके आसपास का है, समझ गए ना। अगर इसमें से ऑप्शन में रहे कि इनमें से कोई नहीं तो इनमें से कोई नहीं लगा सकते। तो यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? तो एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को यूरोपीय संघ की स्थापना की गई थी, इसको याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि आसियान को मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने का निर्णय लिया गया था। तो तेरह अगस्त दो हज़ार नौ ईस्वी को आसियान को मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने का निर्णय लिया गया था। याद रखिएगा तेरह अगस्त दो हज़ार नौ को, दो हज़ार नौ भी ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो आप लोग ऐसे याद रखिएगा कि आसियान को मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने का निर्णय कब लिया गया था? तो तेरह अगस्त दो हज़ार नौ को यह निर्णय लिया गया था। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? तो जर्मनी का जो एकीकरण था ये वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जर्मनी का एकीकरण वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि दक्षिण एशिया में सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो दक्षिण एशिया का जो सबसे बड़ा देश है वो कौन है? तो वो भारत है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश भारत है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण एशिया का कौन सा राज्य नस्लीय उग्रवाद से पीड़ित है? कौन सा राज्य? तो श्रीलंका। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दक्षिण एशिया का जो श्रीलंका है ये नस्लीय उग्रवाद से पीड़ित देश है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा श्रीलंका। अब अगला क्वेश्चन है हमारा ये किस दक्षिण एशियाई देश में संवैधानिक संकट है? किस दक्षिण एशियाई देश में संवैधानिक संकट है? तो नेपाल में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेपाल एशियाई देश में संवैधानिक संकट है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम यानी कि पहले महासचिव कौन थे? संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? तो वो थे ट्रिगवेली। ट्रिगवेली जो थे ये संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव थे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं और तेईस नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो पांच होती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या पांच होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है कि दक्षेस का मुख्यालय, दक्षेस का सॉरी दक्षेस का पहला सम्मेलन कहाँ हुआ था? दक्षेस का जो पहला सम्मेलन था वो कहाँ पे हुआ था? तो बांग्लादेश में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दक्षेस का जो पहला सम्मेलन हुआ था ये बांग्लादेश में हुआ था। और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि दक्षेस में कितने देश सदस्य हैं, क्योंकि ये सब आप लोग को पहले वीडियो में बता चुका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे के देशों में आसियान का सदस्य कौन नहीं है, यानी कि चार ऑप्शन में से आसियान का सदस्य कौन नहीं है? तो आसियान का जो सदस्य है वो श्रीलंका नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका, श्रीलंका जो है ये आसियान का सदस्य नहीं है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो भारत, पाकिस्तान और नेपाल ये तो सार्क का सदस्य देश है, लेकिन जापान जो है ये सार्क का सदस्य देश नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश नाटो का सदस्य है? तो भारत जो है ये नाटो का सदस्य देश है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि 1950 में संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा ने किस नई व्यवस्था को जन्म दिया था? तो शांति स्थापना को 1950 में संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा ने जन्म दिया था, शांति स्थापना को, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है कि विश्व के देशों के बीच व्यापार संगठनों के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है? कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है? तो विश्व व्यापार संगठन है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। विश्व के जो देश हैं इनके बीच व्यापार संगठन के लिए विश्व व्यापार संगठन अंदर है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि 11 सितंबर 2001 को निम्नलिखित में से कौन सी घटना घटी थी? चार ऑप्शन में से आपको बताना है। तो विश्व व्यापार केंद्र पर आतंकवादी हमला हुआ था। 11 सितंबर 2001 को विश्व व्यापार केंद्र पर आतंकवादी हमला हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि शांति स्थापना के कार्यों को यानी कामों को देखरेख के लिए किस अधिकारी अधिकारी के अधीन रहता है? शांति स्थापना के जो काम है इसकी देख देखरेख जो होती है वो किस अधिकारी के अधीन होती है, यानी कि किस अधिकारी के अंतर्गत होती है? तो महासचिव के अंतर्गत शांति स्थापना की देखरेख होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि विश्व में शांति बनाए रखने का दायित्व किस पर है? विश्व भर में शांति बनाने बनाए रखने का जो दायित्व है ये किस पर है? तो ये दायित्व है सुरक्षा परिषद पर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सुरक्षा परिषद पर विश्व भर में शांति बनाए रखने का दायित्व है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण व विकास पर विश्व आयोग की जो रिपोर्ट है, पर्यावरण व विकास पर विश्व आयोग की जो रिपोर्ट है इसका शीर्षक क्या है? तो उसका शीर्षक है हमारा सा, सा, साझा भविष्य। कि उसका शीर्षक क्या है? तो हमारा साझा भविष्य, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका।
अब अगला क्वेश्चन है कि 1955 ईस्वी में किस शहर में एफ्रो एशियाई सम्मेलन हुआ था? किस शहर में हुआ था? तो बाइंग में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 1955 के किस शहर में? तो बाइंग शहर में एफ्रो एशियाई सम्मेलन हुआ था, तो बाइंग शहर में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है हमारा कि उन्नीस सौ बिरानवे में किस शहर में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था? और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि उन्नीस सौ बिरानवे में किस शहर में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था? तो रियो डी जेनेरो में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बिरानवे में पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि विश्व अहिंसा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व अहिंसा दिवस जो है ये मनाया जाता है 2 अक्टूबर को, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 2 अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कौन सा भूमंडलीकरण का आलोचक नहीं है? कौन सा भूमंडलीकरण का आलोचक नहीं है? यानी कि चार ऑप्शन में से आपको बताना है, चारों नाम जो है इस चारों में से कौन जो है वो भूमंडलीकरण का आलोचक नहीं है? तो मनमोहन सिंह जो है ये भूमंडलीकरण का आलोचक नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा कि मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब हुई थी? तो वर्ष 1948 में मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा हुई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि विश्व बाजार का, विश्व बाजार का जो विस्तार है यह आधुनिक काल में किस समय में आरंभ हुआ था? किस समय में शुरू हुआ था? तो अठारहवीं, अठारहवीं शताब्दी में, अठारहवीं शताब्दी में विश्व बाजार का जो विस्तार था वो शुरू हुआ था, यानी कि आरंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि चीन में क्रांति कब हुई थी? तो चीन में जो क्रांति हुई थी, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वर्ष उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चीन में क्रांति कब हुई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ उनचास में चीन में क्रांति हुई थी। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि प्रकलन समिति के सदस्य कौन होते हैं? चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि प्रकलन समिति के सदस्य जो होते हैं वो कौन होते हैं? तो लोकसभा के सदस्यों में चुने जाते हैं। जो लोकसभा के सदस्यों में चुने जाते हैं वही प्रकलन समिति के सदस्य होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है कि न्याय व्यवस्था को सुरक्षित रखने के लिए किस तत्व की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है? न्याय व्यवस्था को सुरक्षित रखने के लिए कौन से तत्व की सर्वाधिक यानी सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका होती है? तो ये होती है सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका प्रभावी विधेयक व न्यायिक न्यायिक व्यवस्था की। प्रभावी विधेयक व न्यायिक व्यवस्था की सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका होती है सुरक्षा तत्व को, सुरक्षा तत्व को न्याय व्यवस्था को सुरक्षित बनाए रखने में। ठीक है, इसको याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत में किस तरह की कार्यपालिका है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि भारत में किस तरह की कार्यपालिका है। तो भारत में नाम मात्र की कार्यपालिका भी है, वास्तविक कार्यपालिका भी है, बहुल कार्यपालिका भी है, यानी कि इन सभी कार्यपालिका यानी ये सभी इनमें से सभी कार्यपालिका जो है ये भारत में है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका, इनमें से सभी। अब अगला क्वेश्चन क्या हमारा कि राज्य विधान मंडल में विधान परिषद को जाना जाता है। राज्य विधान मंडल में विधान परिषद को किस नाम से जाना जाता है? तो उच्च सदन के नाम से जाना जाता है राज्य विधान मंडल में विधान परिषद को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका।
अब अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। 60 इसका नहीं होता है, इसका आंसर होता है 62, ठीक है, इसलिए याद रखिएगा 60 नहीं होगा, इसका 62 होगा। कई लोग 65 भी लगाएं, लगाएंगे लेकिन इसका 65 भी नहीं होगा। उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होती है उनके सेवानिवृत्ति की जो आयु होती है वो 62 वर्ष होती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि केंद्र राज्य संबंधों में प्रमुख अड़चने क्या रही है। केंद्र राज्य के संबंधों में जो प्रमुख अड़चने हैं वो क्या क्या रही है, तो ये सभी अड़चने रही है, जैसे कि राज्यपाल की भूमिका, अनुच्छेद 356, राज्यों की केंद्र पर निर्भरता, यानी कि ये सभी जो है ये केंद्र राज्य संबंधों में प्रमुख अड़चने रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोगों को इसका आंसर पता ही होगा कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे संविधान सभा के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यों के सर्वाधिक प्रमुख कौन है। चार ऑप्शन में सबको बताना है कि राज्यों के सर्वाधिक यानी सबसे ज्यादा प्रमुख मेन कौन है, तो राज्यपाल जो होते हैं वो राज्यों के सर्वाधिक होते, प्रमुख होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राज्यपाल। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत ने लंबे संघर्ष के बाद स्वतंत्रता पाई थी, तो कब पाई थी, तो सबको पता होगा कि 15 अगस्त 1947 के बाद भारत ने लंबे संघर्षों के बाद स्वतंत्रता पाई थी, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत में लौह पुरुष की संज्ञा किसे दी गई थी, तो भारत में लौह पुरुष की जो संज्ञा है ये दी गई थी सरदार वल्लभ भाई पटेल को, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जो कि भारत के पहले उप प्रधानमंत्री भी थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको भारत में लौह पुरुष की संज्ञा दी गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। इसी के साथ वीडियो ये पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूं आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।